नमस्ते दोस्तों, मैं Sonia Goyal Jaipur the pink city channel पर आपका स्वागत करती हूँ। मैं एक ब्यूटिशियन और आयुर्वेद स्कॉलर हूँ। दोस्तों, आज के मेरे ब्यूटी टिप्स के एपिसोड में आप देखेंगे बाल झड़ना यानी बाल गिरना कैसे रोके, इसके दो बहुत ही सफल घरेलू नुस्खे। साथ ही साथ आप आज के इस वीडियो में देखेंगे बाल बहुत ज़्यादा झड़ने के मेन रीजंस और गंजेपन से बचने के लिए क्या करें और क्या नहीं करें। ब्यूटी की जब बात आती है तो बालों की इम्पोर्टेंस को कोई इग्नोर नहीं कर सकता, फिर चाहे वो मेल हो या फीमेल, और भले ही कोई भी एज ग्रुप हो, काले, लंबे और घने बाल सुंदरता को हमेशा बढ़ाते हैं, इसलिए बाल गिरना, गंजापन आना सभी को चिंता में डाल देता है। एक तरफ़ आज के टाइम में कम उम्र में ही बाल बहुत ज़्यादा झड़ना और यंग एज में ही गंजापन आना बहुत देखने को मिलता है, जिसके लिए लोग दुनिया भर की महँगी दवाइयों से लेकर तरह तरह के शैम्पू तक सब कुछ यूज़ करते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ तक कि जिनके पास पैसा है, वो बहुत ही महँगा पड़ने वाला हेयर ट्रांसप्लांट तक कराने को तैयार रहते हैं। वहीं दूसरी तरफ़ आयुर्वेद और नेचुरोपैथी में ऐसे घरेलू नुस्खों की भरमार है, जो सस्ते भी हैं और बालों का झड़ना बहुत जल्दी रोक देते हैं। इसलिए अगर हमारे बुज़ुर्गों की नॉलेज और आयुर्वेद के महान खजाने को यूज़ किया जाए तो बहुत ही आसानी से बालों को झड़ने से रोका जा सकता है और गंजेपन को रोका जा सकता है। आइए बालों को झड़ने से रोकने और गंजेपन से छुटकारा पाने के लिए ऐसा ही एक बहुत आसान, बहुत सस्ता और बहुत तेज़ी से रिज़ल्ट देने वाला घरेलू नुस्खा देखते हैं, जो मेल्स और फीमेल्स दोनों के लिए ही यूजफुल है। ये घरेलू नुस्खा मैंने अपने आयुर्वेद के कोर्स में सीखा था और ब्यूटिशियन के कोर्स में भी सीखा था। उसके बाद इसे मैंने अब तक बहुत लोगों को बताया और हर बार इसके सक्सेसफुल रिजल्ट्स देखे हैं। बालों को झड़ने से रोकने के लिए दालचीनी एक बहुत ही बढ़िया नेचुरल हर्ब है। इसमें ऐसे नेचुरल तत्व पाए जाते हैं जो बालों को मजबूती देते हैं, बालों का पोषण करते हैं और बालों को हेल्दी बनाते हैं, जिससे आपके बाल झड़ना बंद हो जाते हैं और आपके बालों को मिलता है लंबी उम्र का वरदान। आइए देखते हैं दालचीनी को बाल झड़ने से रोकने के लिए कैसे यूज़ करना है। दोस्तों, इसके लिए आपको तीन चीज़ें चाहिए होंगी। पहली तो दालचीनी, दूसरी चीज़ है ऑलिव ऑयल या जैतून का तेल और तीसरी चीज़ है शहद। ये तो आपको पता ही है कि ये तीनों चीज़ें बहुत ही आसानी से हर किराना की दुकान पर मिल जाती हैं और एक अच्छी बात ये है कि ये तीनों ही चीज़ें ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, इसलिए इनको यूज़ करके आप बहुत कम खर्च में आराम से घर पर ही अपने बाल झड़ने और गंजेपन का इलाज कर सकते हैं। इन तीनों चीज़ों का आपको करना क्या है, आइए वो देखते हैं। सबसे पहले तो आपको दालचीनी की स्टिक को कूट कर फिर मिक्सी में सूखा ही पीसकर पाउडर बना लेना है। अब आपको ऑलिव ऑयल की चार चम्मच एक प्याले में लेकर गर्म करनी है। इसे बहुत तेज गर्म नहीं करना है। धुआँ उठने से पहले ही इसे आँच से उतार लेना है। फिर जो आपने दालचीनी का पाउडर बनाया था, उसकी एक चम्मच इसमें मिला लेनी है और साथ में मिला लेना है एक चम्मच शहद। बस ये तैयार हो गई बालों को झड़ने से रोकने की चमत्कारी घरेलू रेमेडी। अब आपको नहाने से आधा घंटा पहले इस गर्म तेल से बालों की जड़ों में हल्के हाथों से धीरे धीरे अच्छी तरह मालिश करनी है। बालों की जड़ों में मालिश हमेशा उंगलियों के सिरों से ही करनी चाहिए। दालचीनी वाले इस तेल से अच्छी तरह मालिश करने के बाद आपको इसे अपने सिर में करीब आधा घंटे के लिए लगे रहने देना है, फिर नहा लेना है। इसे धीरे धीरे उंगलियों के सिरों से ही रगड़ते हुए धोएँगे तो ये आसानी से बिना शैम्पू के ही पूरी तरह निकल जाएगा। इस तरह आपको ये दालचीनी वाला तेल हर एक दिन छोड़कर एक दिन यूज़ करना है। इसको यूज़ करने पर आप देखेंगे कि दो तीन बार में ही आपके बाल झड़ना कम हो जाएँगे। फिर जब आप इसे रेगुलर यूज़ करते रहेंगे तो आपके बाल एक महीने में पूरी तरह हेल्दी हो जाएँगे, एकदम मज़बूत हो जाएँगे और बाल झड़ना बिल्कुल बंद हो जाएँगे। इससे आपको गंजेपन की प्रॉब्लम नहीं रहेगी, बल्कि आपके सिर पर होंगे एकदम शानदार, काले, घने बाल। ये ध्यान रखें कि ये तेल हर बार फ्रेश बनाकर ही यूज़ करें और मालिश करते टाइम ये भी देख लें कि तेल हल्का गर्म होना चाहिए। पूरी तरह ठंडे तेल से मालिश करने से या पुराने बने हुए तेल से वैसे रिज़ल्ट नहीं मिलेंगे जैसे मिलने चाहिए। दोस्तों, बाल झड़ने से रोकने के दूसरे इलाज की बात करें, उससे पहले मेरी आपसे ये छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखे हुए लाल रंग के बटन को क्लिक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। जब आप चैनल सब्सक्राइब कर लें तो ये जो एक बेल या घंटी का निशान बना हुआ है, उसे क्लिक करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। इससे क्या होगा दोस्तों कि हम जब भी आपकी हेल्प के लिए कोई भी नया वीडियो अपने इस चैनल पर लाएँगे तो आपको उसकी जानकारी फ्री में तुरंत मिल जाएगी और आप हमारा नया वीडियो टाइम से देख सकेंगे। आपसे कोई वीडियो मिस नहीं होगा। आइए अब देखते हैं बाल झड़ने से रोकने की एक और बहुत अच्छी और बहुत इफ़ेक्टिव होम रेमेडी। आपको शायद ये जानकर आश्चर्य होगा कि प्याज और अदरक भी बाल झड़ने से रोकने के लिए बहुत कमाल की नेचुरल दवाएँ हैं। असल में शरीर में वात, पित्त और कफ का बैलेंस बिगड़ने से बाल झड़ने लगते हैं। प्याज और अदरक वात, पित्त और कफ के बैलेंस को ठीक करते हैं, जिससे बहुत जल्दी बाल झड़ना बंद हो जाते हैं और गंजेपन से छुटकारा मिल जाता है। आइए देखते हैं बाल झड़ने से रोकने के लिए प्याज और अदरक को कैसे यूज़ किया जाए। इसके लिए आपको इन दोनों ही चीज़ों का रस निकालना होगा। प्याज को आप काटकर सिल पर पीसकर या फिर मिक्सी में पीसकर या फिर कद्दूकस करके गाढ़ा पेस्ट बड़ी आसानी से बना सकते हैं। फिर इसे एक साफ़ सूती कपड़े से छान लीजिए। ऐसा करने से आपको एकदम आसानी से प्याज का रस मिल जाएगा।
ठीक इसी तरह आप अदरक को भी काट कर सिल पर पीसकर या फिर मिक्सी में पीसकर या कद्दूकस करके सूती कपड़े से छान कर अदरक का रस निकाल सकते हैं। जब आप दोनों तरह का रस निकाल लें तो आपको क्या करना है कि एक प्याले में दो चम्मच प्याज का रस और दो चम्मच अदरक का रस लेकर मिला लेना है। यानी अगर आप इससे कम या ज़्यादा मिक्सचर बनाना चाहें तो ये ध्यान रखिए कि आपको प्याज का रस और अदरक का रस बराबर बराबर लेना है। इसके बाद आपको इस मिक्सचर से बालों की जड़ों में हल्के हाथ से मालिश करनी है। बहुत ज़ोर से रगड़ रगड़ कर मालिश नहीं करनी है। जैसे किसी भी हेयर ऑयल से बालों की जड़ों में उंगलियों के सिरों से मालिश करते हैं, ठीक वैसे ही इस मिक्सचर से बालों की जड़ों में मालिश करनी है। मालिश करने के बाद एक घंटे के लिए इसे बालों में लगा रहने देना है और फिर सादा पानी से धो लेना है। इस रेमेडी को हर एक दिन छोड़कर एक दिन यूज़ करने से बाल झड़ना पूरी तरह बंद हो जाते हैं। अगर आपके सिर में डैंड्रफ है तो वो भी खत्म हो जाती है। बस ये ध्यान रखें कि अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो प्याज और अदरक के रस से थोड़ी जलन महसूस हो सकती है। इसलिए सेंसिटिव स्किन वाले लोग ये रेमेडी यूज़ नहीं करें। एक बात ये भी ध्यान रखें कि इसे हर बार फ्रेश बनाकर ही काम में लेना चाहिए, क्योंकि पुराना रस खराब हो जाता है। आप देखेंगे कि दो तीन यूज़ में ही इससे बाल झड़ना कम हो जाएँगे। तब आप इसे लगाना तब तक कंटिन्यू कर सकते हैं, जब तक कि आपके बाल झड़ना पूरी तरह बंद नहीं हो जाते। तो दोस्तों, यहाँ इस वीडियो में मैंने बाल झड़ने से रोकने के लिए जो दो घरेलू इलाज बताए हैं, उनमें से आप अपनी सुविधा के हिसाब से कोई भी एक इलाज चुन सकते हैं। उसे आप वीडियो में बताए गए तरीके से 15-20 दिन यूज़ कर सकते हैं। जब आपको 15-20 दिन में इससे फ़ायदा हो तो आप इसको और आगे तक, तब तक चालू रख सकते हैं, जब तक कि आपके बाल झड़ना पूरी तरह बंद नहीं हो जाएँ। बाल झड़ने से रोकने के लिए इन आयुर्वेदिक घरेलू इलाजों के साथ साथ कुछ सावधानियाँ भी रखनी चाहिए। हेयर स्टाइलिंग के लिए हर दिन जेल यूज़ करना भी बालों के लिए बहुत नुकसानदायक है। हेयर जेल में ऐसे कई केमिकल डलते हैं जो बालों के लिए और आँखों के लिए नुकसानदायक होते हैं। इसलिए हेयर जेल का रेगुलर यूज़ करने से बाल धीरे धीरे कमज़ोर होकर झड़ने लगते हैं। तो जिनको बाल झड़ने की प्रॉब्लम है, उनको तो हेयर जेल बिल्कुल यूज़ नहीं करना चाहिए। तेज केमिकल वाले शैम्पू और साबुन रेगुलर यूज़ नहीं करने चाहिए, ये बालों को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। इससे बालों का झड़ना, ड्राई होना और आगे से दो मुँहे होना एक आम बात है। ये बात हमेशा ध्यान रखिए कि डेंड्रफ की वजह से भी बाल झड़ते हैं, इसलिए डेंड्रफ होने पर उनको इग्नोर नहीं करना चाहिए या हल्के में नहीं लेना चाहिए, बल्कि डेंड्रफ का तुरंत इलाज करना चाहिए। इसके लिए बहुत से घरेलू इलाज आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। आपकी सुविधा के लिए डेंड्रफ के घरेलू इलाज के हमारे कुछ वीडियोस के लिंक मैं आज के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, जिनको क्लिक करके आप वो इलाज देख सकते हैं।
आजकल लड़कियाँ हेयर स्ट्रेटनिंग के लिए हर आए दिन हॉट आयरन का इस्तेमाल करती हैं। ये ठीक वही सिस्टम है जो सिस्टम कपड़ों को प्रेस करने के लिए है। आप ही सोचिए, गर्म आयरन से बालों को प्रेस करके उनको सीधा करने से बालों को नुकसान होगा ही। कभी कभार किसी खास मौके या पार्टी के लिए ऐसा कर लेना अलग बात है, लेकिन रेगुलर ऐसा नहीं करना चाहिए, वरना फैशन के चक्कर में बालों की सुंदरता की बजाय गंजापन झेलना पड़ सकता है। हेल्दी डाइट लेना शरीर के लिए सभी तरह से अच्छा है, इसलिए बालों के लिए भी हेल्दी डाइट लेने का ध्यान रखना चाहिए। बाल प्रोटीन से बने होते हैं, साथ ही आयरन और विटामिन बी भी बालों के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, इसलिए अपने खान पान में इस बात पर भी ध्यान देना चाहिए कि आपको प्रोटीन, आयरन और विटामिन बी सही मात्रा में मिलता रहे। तो दोस्तों, इस तरह आप इस वीडियो में बताए गए घरेलू इलाज और सावधानियों का ध्यान रखते हुए न सिर्फ अपने बाल झड़ने से रोक सकते हैं, बल्कि फिर से घने और लंबे बाल पा सकते हैं, ताकि आपकी खोई हुई ब्यूटी फिर से लौट सके और आप अपनी ब्यूटीफुल लाइफ फिर से बिंदास एंजॉय कर सकें। आप हेल्दी और हैप्पी रहें, आप सबके लिए मेरी यही विशेष हैं। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो यह वीडियो फेसबुक पर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी फायदा हो सके। बालों की और भी समस्याओं जैसे बाल झड़ना, समय से पहले बाल सफ़ेद होना, बालों की अच्छी ग्रोथ, ड्राई हेयर आदि के लिए बेहतरीन घरेलू उपचार देखने के लिए आप इस वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक्स को क्लिक कीजिए। इसके अलावा आप अपनी समस्याएं हमें वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं।
ऐसे ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल इन्फॉर्मेशन देखते रहने के लिए jaipurthepinkcity channel को फ्री सब्सक्राइब कीजिए।